गुड मॉर्निंग बच्चों, कक्षा चार की हिंदी व्याकरण, पाठ ग्यारह, क्रिया के बारे में बताने जा रही हूँ आप लोग को। जिन शब्दों से, जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना पाया जाता है वह शब्द क्रिया कहलाता है। तो देखिए, बालक पढ़ रहा है, बालक क्या कर रहा है? पढ़ रहा है। तो पढ़ रहा है तो वो क्रिया है, कर, पढ़ने का कार्य कर रहा है। बालक खेल रहा है तो बालक खेलने का कार्य कर रहा है, वो भी शब्द क्रिया है। बालक खा रहा है, बालक खाने का कार्य कर रहा है। अतः पहले वाक्य में पढ़ने का कार्य, दूसरे वाक्य में खेलने का कार्य तथा तीसरे वाक्य में खाने का कार्य किया जा रहा है। अतः पढ़ना, खेलना तथा खाना शब्द ये सब क्या है? क्रिया है जो बालक कर रहा है। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। कर्ता तथा कर्म। अब कर्ता कौन होता है और कर्म क्या होता है? हरीश पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक पढ़ता है, हरीश कौन है? कर्ता है। हरीश कर्ता है और पुस्तक पढ़ रहा है। यदि हम प्रश्न करें कि कौन पुस्तक पढ़ता है, मतलब प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रश्न, अरे पुस्तक कौन पढ़ता है, तो कौन पढ़ रहा है? हरीश। हरीश पुस्तक पढ़ रहा है। इसी प्रकार यदि हम प्रश्न करें कि हरीश क्या पढ़ता है, हरीश क्या पढ़ता है, तो वो पुस्तक पढ़ता है। तो हरीश हो गया कर्ता और पुस्तक क्या हो गया? कर्म हो गया। इस प्रकार क्रिया को करने वाला कर्ता कहलाता है और अतः हरीश कर्ता हो गया। क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ता है वह कर्म कहलाता है। क्रिया के भेद, क्रिया के कितने भेद होते हैं? तो क्रिया के दो भेद होते हैं, एक सकर्मक क्रिया होती है और दूसर का अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया जिस क्रिया का प्रभाव, सकर्मक क्रिया क्या होती है? जिस क्रिया का प्रभाव सीधे कर्म पर पड़ता है, जिस क्रिया का प्रभाव सीधे कर्म पर पड़ता है या जिस क्रिया के साथ कर्म होता है सकर्मक क्रिया कहलाती है। मोना गाना गाती है, मोना गाना गाती है, तो मोना गाना गाने का कार्य कर रही है, यह सकर्मक क्रिया है। राहुल स्कूल जाता है, काव्या बीड़ा बजाती है, हर्षित फुटबॉल खेलता है, अध्यापक हिंदी पढ़ाते हैं। ये सब क्या है? सारी सकर्मक क्रियाएं हैं। और दूसरा है अकर्मक क्रिया। तो अकर्मक क्रिया क्या होती है? जिस क्रिया का प्रभाव, अकर्मक क्रिया क्या होती है? जिस क्रिया का प्रभाव सीधे कर्ता पर पड़े, या कर्ता यानी कार्य करने वाला है, तो जिस क्रिया का प्रभाव सीधे कर्ता पर पड़े या जिस क्रिया के साथ कर्म न हो।
क्या सर? अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे मोना गाती है, मोना गाती है, सिर्फ मोना गाती है इसलिए इसमें सकर्मक क्रिया नहीं है, ये अकर्मक क्रिया। अगर यही होता कि मोना गाना गाती है तो ये सक्रिय सकर्मक क्रिया हो जाती। तो मोना गाती है, शिवा जाता है, अध्यापक पढ़ाता है, कमला नहाती है, अलका रोती है। ध्यान दीजिएगा, सकर्मक क्रियाएं जरूरी नहीं कि कर्म एक ही हो। सकर्मक क्रिया में जरूरी नहीं है कि कर्म एक ही हो, इसमें दो या दो से अधिक भी हो सकते हैं। जैसे क्या है, राम ने राम ने चम्मच से खीर खाई। सकर्मक तथा अकर्मक क्रिया की पहचान करने के लिए क्या, किसे आदि शब्द लगाकर प्रश्न होते हैं। जिसमें जिस क्रिया में प्रश्न पूछा जाता है उस प्रश्न का उत्तर आता है वो सकर्मक क्रिया होती है। यदि उनसे प्रश्न करने पर कोई उत्तर आता है तो क्रिया सकर्मक अन्यथा नहीं है। अपूर्वा ने हिंदी पढ़ी, अपूर्वा ने हिंदी पढ़ी, तो पूछेगा अपूर्वा ने क्या पढ़ा पढ़ी, तो हो जाएगा अपूर्वा ने हिंदी पढ़ी। अपूर्वा पढ़ी, ये अकर्मक क्रिया हो गया। अपूर्वा पढ़ी यानी इसमें उत्तर नहीं आ रहा है। क्रिया पर वचन और लिंग का प्रभाव। क्रिया पर वचन, तो वचन के बारे में आप लोग जानते ही हैं, और लिंग का प्रभाव। वचन होता है जैसे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, और लिंग स्त्रीलिंग और पुल्लिंग और नपुंसक लिंग होता है। यदि कर्ता एक वचन होता है तो क्रिया भी एक वचन होती है। यदि कार्य करने वाला एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन ही होती है। यदि कर्ता बहुवचन होता है तो क्रिया भी बहुवचन होती है। जैसे लड़का मैदान में खेलता है, एक वचन है, लड़का मैदान में खेलता है और लड़के मैदान में खेल रहे हैं, ये क्या हो गया? बहुवचन हो गया। कर्ता भी और क्रिया भी दोनों एक वचन और दोनों बहुवचन। शशांक पत्र लिखता है, एक वचन है, कर्ता भी और क्रिया भी। और सुरभि पत्र लिखती है, ये भी एक वचन है। यहाँ शशांक पुल्लिंग के साथ लिखता है, शशांक क्या है? पुल्लिंग है, क्रिया का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार सुरभि, सुरभि क्या है? स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग के साथ लिखती स्त्रीलिंग, क्रिया का प्रयोग हुआ है। Thank you बच्चों।